ऐसे में जब सेना की मदद पहुंचेगी तो जल्द से जल्द उन घायलों को भोपाल पहुंचाया जाएगा। मैं लौटूंगी आपके पास, अमृतांशी भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं हरदा से। अमृतांशी, आपकी कहां पर मौजूदगी और क्या जानकारी आपके पास?
बिल्कुल देखिए, जिस जगह ये घटना हुई है हम वहीं पर मौजूद हैं और अगर मैं आपको दिखा दूं तो ये पुलिस की जो Fire ब्रिगेड्स हैं वो यहाँ पर पहुंच चुकी है।
अमृतांशी, आपकी आवाज पूरी तरीके से क्लियर नहीं आ पा रही है। फिलहाल ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए किस तरीके से अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन को युद्ध स्तर पर आगे बढ़ाया जा रहा है और रह रहकर धमाके की आवाज यहाँ से सामने आ रही है और अभी भी कुछ लोगों के मलबे के नीचे दबे होने की आशंका है। जो लेटेस्ट जानकारी है उसके मुताबिक ये है कि सेना की मदद ली जा सकती है और जैसे ही सेना की मदद मिलती है उसके बाद से घायलों को कम समय में भोपाल पहुंचाया जाएगा। अमृतांशी जी, अपनी बात पूरी करिए।
बिल्कुल आपको तस्वीरें मैं दीपिका दिखा रही थी जो यहाँ पर लगातार फायर ब्रिगेड्स जो है वो पहुँच रहे हैं। आपको एक जानकारी से मैं अपडेट करवा दूं कि एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम यहाँ पर पहुँच चुकी है और उनके हाथ में जो बॉडीज कैरी करने वाले इक्विपमेंट्स थे वो सभी मौजूद थे। यानी कि ये साफ तौर पर पता लगाया जा सकता है कि अंदर मलबे में अभी कई बॉडीज मौजूद थी। एक जानकारी मैं और आपको दे दूँ, अभी यहाँ पर स्थानीय बता रहे थे कि कम से कम यहाँ पर जो है 500 से 1000 लोग इस फैक्ट्री में काम करते थे। ये जो मलबा आप देख रहे हैं ये 4 मंजिला, जो आप एक तस्वीर में आपको दिखाना चाहूंगी, ये तस्वीरें आपको थोड़ी विचलित कर सकती हैं। ये तस्वीरें आप देखिए, ये आग के बाद जो पशु हैं उनकी मौत हुई है और उनकी शरीर पूरी तरीके से अलग हो चुके हैं। ये तस्वीरें विचलित कर देने वाली हैं। और अगर आप सोचें जो अंदर काम कर रहे थे, ये पशु तो बेचारे बाहर घूम रहे थे, जो अंदर काम कर रहे थे उनकी क्या कुछ हालात हुई होगी। क्योंकि देखिए यहाँ पर बॉडीज कुछ देर पहले भी बरामद की गई हैं, कुछ बॉडीज को यहाँ से रवाना जो है वो किया गया है। और इसके साथ ही साथ जो अंदर जो है वो बड़ी संख्या में लोग काम करते थे। शायद अगर आपको साउंड थोड़ा बहुत मिल रहा हो तो यहाँ पर जो अंदर फैक्ट्री है उसमें अभी भी पटाखों के फूटने की आवाज़ आ रही है, यानी कि अंदर अभी भी आग धधक रही है। अभी भी यहाँ पर जो है वो लगातार पूरे धुएं का गुबार बन चुका है। जो यहाँ पर लोग खड़े हुए हैं उनके लिए सांस लेना तक मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि इस जगह की हवा पूरी तरीके से खराब हो चुकी है। अगर आप अब देखेंगे तो यहाँ पर पुलिस की जो Fire सर्विस है, यानी कि जो पुलिस के फायर ब्रिगेड्स हैं उनको बुलाया गया है।
वजह यह है कि इतनी देर से यहाँ पर लगातार पानी डाला जा रहा है, लगातार यहाँ पर कोशिश की जा रही है, लेकिन कहीं जहाँ पर आग जल रही है वो बुझने का नाम नहीं ले रही है। बार बार रह रहकर आग धधक रही है, जिसके कारण यहाँ पर जो है वो धुआं लगातार बढ़ता जा रहा है और हालात बुरे होते जा रहे हैं। क्योंकि एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम अभी इसके पीछे वाले इलाके में गई है, जहाँ पर जो फैक्ट्रीज में वर्कर्स काम करते थे वो जगह थी, और अगर वहाँ से एनडीआरएफ एसडीआरएफ अपना काम करना शुरू करेगी, क्योंकि पहला मुख्य काम है यहाँ से मलबा हटाना। अगर आप देखेंगे तो ये चार स्तरीय बिल्डिंग थी, 4 स्टोरीज ये बिल्डिंग थी, लेकिन अब आप देखिए पूरा मलबा बन चुकी है, उसका लोहा तक नहीं बचा है। इतना बुरा ये धमाका था। इसके साथ ही साथ जो अगर हम बात करें इसके पीछे जहाँ पर वर्कर्स काम करते थे वहाँ पर जो है बात कही जा रही है कि वहां पर जाके अब मलबा हटाने का काम किया जाएगा। यहाँ से आगे जो यहीं पर वो जगह है, यहाँ पर से जेसीबीज लेकर गए हैं और जेसीबी से मलबा हटाएंगे तो बॉडीज निकलेंगी। देखिए जो हम कह सकते हैं आशंका है, काफ़ी ज़्यादा कैजुअलिटीज़ की आशंका यहाँ पर मानी जा रही है। हालांकि भले ही अभी ऑफिशियल नंबर जो है वो पूरी तरह से नहीं आया हो, लेकिन कई कैजुअलिटीज़ हो सकती हैं। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है एनडीआरएफ एसडीआरएफ के साथ डॉक्टर्स की टीम भी जो है वो पहुँच चुकी है, ताकि अगर कुछ इस तरह की कैजुअलिटीज़ रहें और क्योंकि देखिए जिस तरह की हालत यहाँ पर हो गई है, जो बॉडीज़ है उनको कैरी कर कर अब लेकर जाना आसान नहीं है, क्योंकि उनको जो है उठाने में करने में बॉडीज़ पहचान नहीं सकेंगे, क्योंकि इतना बुरा धमाका है। बताया जा रहा है कि धमाका इतना बुरा था कि अंदर जो बॉडीज़ थी उनके हाथ पैर कटके तक अलग हो गए, इतनी बुरी हालत यहाँ पर बन गई थी। हालांकि यहाँ से अभी जितने भी लोग हैं सभी को हटा दिया गया है, यहाँ पर किसी को रुकने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि अभी भी ब्लास्ट जो है वो फैक्ट्री में लगातार जारी है। जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे थे, लगातार यहाँ पर अग्नि जो शमन यंत्र है उनको लाया जा रहा है। ये देखिए यहाँ पर आपको एनडीआरएफ दिखेगा। और जैसा कि अभी हमारे सहयोगी इजहार बता रहे थे, जो मंत्री ने जानकारी दी है कि यहाँ पर जो है सेना की मदद भी ली जा सकती है, क्योंकि ज़रूरी इसलिए भी क्योंकि आप जो मलबा देख रहे हैं इसको हटाने में बहुत वक्त लगने वाला है। ये देखिए पैरामेडिक जो है टीम्स भी पहुंच गई हैं, एनडीआरएफ की भी टीम्स पहुंच गई हैं, क्योंकि मलबा हटेगा तब जाके बॉडीज़ के निकलने की कुछ संभावनाएं, कुछ आशंकाएं जो हैं वो निकलकर सामने आएगी। तो अभी आप ये पूरा मलबा देख रहे हैं, ये पूरी तरीके से जो है खत्म हो चुका है, ये इलाका पूरा धुएं का गुबार बन चुका है। और अब जो है वो इंतजार किया जा रहा है, क्योंकि देखिए जो यहाँ पर जो अस्पताल है, अस्पताल में ही कई लोगों को एडमिट किया गया है, कई घायलों को यहाँ पर जो है वो एडमिट किया गया है। लेकिन घायलों के साथ साथ कैजुअलिटीज़ कितनी हैं ये अभी पता लगाना जो है वो बेहद ही ज़रूरी हो गया है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सभी टीम्स तैनात हैं, जैसे ही बॉडीज़ को निकालने का काम शुरू किया जाएगा तभी हम ये कह सकेंगे कि कितनी जो है यहाँ पर मौतें हुई हैं। लेकिन हालात आप जो देख रहे होंगे, मैं चाहूँगी मेरे कैमरा पर्सन को कि आपको
बिल्कुल अमृतांशी, क्योंकि रह रहकर यहाँ पे ब्लास्ट की आवाजें भी हम सुन रहे हैं और ऐसे में जाहिर सी बात है मलबे को हटाने में दिक्कतें हो रही होगी।
और क्योंकि आपकी जब यहाँ पे रहवासियों से बातचीत हुई थी तो उन्होंने कहा था कि 500 से 1000 के तक यहाँ पे कर्मी काम करते थे, ऐसे में कितने और लोगों के इस मलबे के नीचे दबे होने की आशंका है?
देखिए, कई लोग इसके नीचे हो सकते हैं दीपिका, जो हमें लोगों ने यहाँ की जानकारी दी है, ये 4 स्टोरी बिल्डिंग थी जिसमें 500 से 1000 लोग रोजाना के स्तर पर काम करते थे। 350 लेबर्स रजिस्टर्डली यहाँ पर लोग अभी बता रहे थे कि इस जो है फैक्ट्री में थे और रोजाना यहाँ पर जो है कामकाज होता था। लेकिन कुछ जानकारी मैं आपको यहाँ पर अलग से देना चाहूँगी। सितंबर के अराउंड, जो कि हमें स्थानीय लोगों ने जानकारी दी है, इस फैक्ट्री को सील किया गया था क्योंकि कई डॉक्यूमेंट्स या कई हम कह सकते हैं चीज़ें इस फैक्ट्री के जो ओनर्स थे, जो कि शायद राजू अग्रवाल बताया, और पर ये फैक्ट्री को सील किया और बताया जा रहा है।
में हर साल 2 से की किसी न किसी वजह से मौत होती थी। जब इतनी मौतें हुई हैं, ये बॉडीज आपको ये सीधी तस्वीरें दिखाऊंगी मैं, प्लीज आप ये जरा देखिएगा। ये देखिए बॉडीज का निकलना शुरू हो।
तस्वीरें दिखाऊंगी मैं, प्लीज आप ये जरा देखिएगा। ये देखिए बॉडीज का निकलना शुरू हो चुका है। एनडीआरएफ एसडीआरएफ जो है वो अब मलबे को निकालना जो है वो शुरू कर चुका है। पूरी तरह बॉडी जल चुकी है, पूरी तरह यहाँ पर एक हम कह सकते हैं कि पूरी तरह बॉडी जल चुकी है। 1% जो है बॉडी में कुछ बचा नहीं है। अगर आप देखेंगे एनडीआरएफ एसडीआरएफ जो लेकर जा रहा है, हालांकि वो उनको ढक के लेकर जा रहा है, लेकिन बहुत बुरी तरह से ये बॉडी जल चुकी है। अब ये देखिए पूरी जली हुई है, हम कह सकते हैं यहाँ से ये पहली बॉडी निकाली गई है। एनडीआरएफ एसडीआरएफ यहाँ पर इसलिए पहुंचा था जिससे कि बॉडीज का जो मलबा निकालना है वो शुरू किया जा सके। लेकिन अगर आप देखेंगे, हम शायद आपको वो तस्वीर ना दिखा पाए क्योंकि ये तस्वीर आप देखिए, पूरे हाथ पैर सब जले हुए हैं। शायद ये तस्वीरें विचलित कर सकती हैं, लेकिन ये उन गुनहगारों के कारण है जो कि इन चीज़ों को हमेशा जो है हम कह सकते हैं इग्नोर करते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस को इग्नोर करते हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे, इनके गुनहगारों के कारण आज कई लोग जो है वो मर चुके हैं, कईयों लोग जो है वो जख्मी हैं। और जो तस्वीरें आपने देखी, शायद आपने जो बॉडी देखी होगी वो पूरी तरह से जल चुकी है, उस बॉडी में कुछ नहीं बचा है। और शायद ये हालत हो चुकी है कि इस बॉडी को कोई पहचान भी नहीं सकेगा, इतनी बुरी हालत यहाँ पर हो चुकी है। और ये देखिए, अभी पहली बॉडी एनडीआरएफ एसडीआरएफ ने निकाली है। अब लगातार यहाँ से लाशों के निकलने का सिलसिला जारी रहने वाला है क्योंकि कईयों वर्कर्स, आपको बता दें, कईयों वर्कर्स यहाँ पर अंदर अभी मलबे में दबे हुए होंगे जिनकी जलने से इतनी बुरी मौत हुई होगी। जी
अमृतांशी, पूरा का पूरा इलाका धुआं धुआं हुआ है, पॉल्यूटेड हो चुका है और ये टाइम बहुत मुश्किल होता है। इसके बावजूद एप्रिसिएशन फॉर your reporting और तस्वीरें भी हम लगातार दर्शकों को दिखा रहे हैं। वाकई में विचलित कर देने वाली ये तस्वीर है। तो अभी तो ये सिर्फ पहली बॉडी निकली है और कितनी टीम वहां पे काम कर रही है इस रेस्क्यू ऑपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए?
बिल्कुल, देखिए दीपिका, जो मैं आपको पहले भी बता रही थी कि यहाँ पर काम करना आसान नहीं है, क्योंकि ये 4 स्टोरी बिल्डिंग थी, उसका मलबा मैं आपको जिस तरीके से दिखा रही थी जब पहली बॉडी यहाँ से निकली एनडीआरएफ एसडीआरएफ के आने के बाद, वो मलबा हटाना बेहद ही मुश्किल काम है। और जैसे जैसे वो हटता जाएगा, आपने अगर बॉडी की थोड़ी बहुत भी अगर झलक देखी होगी, वो पूरी तरह से काली पड़ चुकी है, वो जल चुकी है, उसमें कुछ भी नहीं बचा है। यानी कि धमाका कितना ज़बरदस्त था ये हम पता लगा सकते हैं। और यहाँ पर एनडीआरएफ एसडीआरएफ को इसलिए भी बुलाया गया है क्योंकि अब ये हमारे जो बल हैं उनके बस की बात नहीं रह गई है, क्योंकि जो जानकारी मिल पा रही है कि कईयों वर्कर्स अंदर जो है वो मौजूद हैं। एक तस्वीर मैं आपको दिखाऊंगी, ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं इसके पीछे एक टीन का शेड है जहाँ पर वर्कर्स काम करते थे और बड़ी संख्या में काम करते थे। देखिए, हर बार जब इस तरह की चीज़ें सामने आती है दीपिका, तो हम यही बात देखते हैं कि या तो वो फैक्ट्री अवैध होती है, उनके पास परमिशंस नहीं होती हैं, और परमिशंस ना होना, अवैध फैक्ट्रीज होना, उसके बाद ये रिजल्ट्स आप देखते हैं कि किस तरह से बेगुनाह जो हैं वो बिना हम कह सकते हैं गुनाह मौत के मारे गए। इसके अलावा इन मलबे के नीचे अभी कितनी लाशें दबी होंगी ये अभी जो कि हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। और इस तरह की जो लापरवाहियां हैं इसके पहले भी हुई हैं, ये पहला हादसा नहीं है, लेकिन फिर भी सरकार ने शायद इसकी सुध नहीं ली या जो भी पार्टी थी उसने इसकी सुध नहीं ली और एक दोबारा से इतना बड़ा हादसा हुआ है।
बिल्कुल।
मैं इसलिए ऐसा कह रही हूँ क्योंकि अभी मैंने वो बॉडी देखी और वो बॉडी की हालत ऐसी थी, ऐसी अगर कई बॉडी से 10 या 12 या 15 बॉडीज में निकल गई तो ये वाकई में एक बहुत ही बुरी बात है। और इसके साथ ही साथ ये बुरी तरह से जो यहाँ पर लोग जो है जख्मी हुए हैं, जख्मी होने के साथ साथ जिनकी मौत भी हुई है, इसका जिम्मेदार कौन रहेगा उसको जो है यहाँ पर खास तौर से सज़ा दिलवाना हम सबके लिए ज़रूरी है। लेकिन राहत बचाव कार्य में ये जो तस्वीरें हैं ये वाकई में विचलित कर देने वाली हैं। जी।